हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में बात करेंगे क्लास सेवन्थ जो मैथमेटिक्स है हमारी, उसमें हमारा एक्सरसाइज जो पुरानी बुक्स, जो ओल्ड बुक्स हमारी, उसमें 11.3 और अभी की जो बुक्स हैं उसमें हमारा 9.2 है। तो उसके क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। Find the circumference of the circles with the following radius. Take pi equals to 22 over 7. हमें यहाँ पर रेडियसेस गिवन है 14 centimetre, 28 millimetre and 21 centimetres. तो जहाँ पर हमें पाई को कंसीडर करना है 22 बाई सेवन, क्योंकि पाई की टू वैल्यूज होती है, एक होता है 22 ओवर सेवन, अनदर वन इज 3.14। तो हमें स्पेशली यहाँ पर रिकमेंड किया गया कि जहाँ पाई आता है, पाई को हमें 22 अपॉन सेवन वैल्यू रख करके सॉल्व करना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन में हमारे पास थ्री क्वेश्चंस हैं, तो हमें क्या करना है, circumference of the circles find करनी है। तो चलिए शुरू करते हैं, let's start it in the notebook. तो सबसे फर्स्ट है हमारा r equals to 14 centimetre, r equals to 14 centimetre. हमें circumference ऑफ द circle चाहिए, तो उसका फॉर्मूला होगा हमारा two pi r, where two multiply by pi का वैल्यू हम रखेंगे twenty two over seven into r हमारा हो गया 14। ओके, नाउ सॉल्व करेंगे तो सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन। Now two into twenty two forty four multiply by two equals to what, eighty eight centimetre. ये हमारा इसका आंसर हो गया। ओके, इसी तरह से जो हमारा बी गिवन है, बी में हमें गिवन है r equals to twenty eight millimetre. Again हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे टू पाई आर, वैल्यूज पुट करेंगे टू का two, twenty pi equals to twenty two upon seven, radius हम लिखेंगे twenty eight. सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन फोर ज़ा twenty eight, again two into twenty two forty four multiply by four, then four four ज़ा सिक्सटीन कैरी वन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन वन सेवनटीन, तो ये हो जाता है हमारा one hundred six seventy six M M.
इसी का जो पार्ट सी है, क्वेश्चन नंबर सी इसमें जो दिया है जिसमें हमें रेडियस गिवन है हाउ मच, 21 सेंटीमीटर, 21 सेंटीमीटर। फिर हम फॉर्मूले में वैल्यूज पुट करते हैं तो यहाँ हो जाएगा हमारा 2 इंटू, पहले फॉर्मूला लिखेंगे आप, circumference equals to 2 pi r equals to 2 multiply by 22 upon 7 into 21। यहाँ क्या होगा, सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, देन ट्वेंटी टू टू ज़ा forty four, so again 44 multiply by 3, it is 3 4 ज़ा 12, 2 2 12 2 carry 1, 3 4 ज़ा 12 and 1 13, then 132 centimeter will be circumference of this circle. Okay, question number 2 पर बात करते हैं। Find the area of the following circles given that. अब इस क्वेश्चन में हमें area फाइंड करना है। अगेन रेडियस गिवन है, रेडियस गिवन है और इस क्वेश्चन में डायमीटर गिवन है। तो डायमीटर से हम रेडियस कैलकुलेट करके और फिर इसको सॉल्व करेंगे। बट फर्स्ट क्वेश्चन जो हमने सॉल्व किया उसमें circumference पूछा गया था। अब जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2, वहां पर हमें area of the circle find करना है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 के साथ। क्वेश्चन नंबर 1 हमें क्या कह रहा है कि हमें क्वेश्चन नंबर 2 का जो ए है उसमें हमें रेडियस गिवन है r equals to 14 millimetre. Okay, area of the circle हमें फाइंड करना है। Area of circle equals to formula क्या हो जाएगा हमारा, पाई आर स्क्वायर, वेयर हमें रिकमेंड किया गया है कि पाई की जो वैल्यू है वो 22 ओवर 7 यूज करना है। Then 22 upon 7 multiply by 14 multiply by 14. Okay, now again 7 1 जा 7, 7 2 जा 14. अब डिनोमिनेटर में कुछ नहीं बचा तो केवल मल्टीप्लाई करेंगे। 22 2 जा 44 इंटू 14 से मिलीमीटर में है तो हम मिलीमीटर स्क्वायर कर देंगे इसको। ओके, अब 44 इंटू 14 हमें करना है तो आपको डायरेक्ट टेबल आता है तो कर सकते हैं, अदरवाइज आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं। हम इधर करके देखते हैं।
एक बार मैं करवा देता हूँ। तो फोर्टीन फोर ज़ा fifty six, six carry five, again fourteen four ज़ा fifty six plus five sixty one. Now it will be six hundred sixteen millimetre square will be our answer. Okay, B पर चलते हैं। बी में हमें गिवन है क्या, डायामीटर। क्या गिवन है, diameter equals to how much, 49 centimetre. Then radius calculate करना पड़ेगा हमें पहले, तो हम देखेंगे radii equals to what, diameter upon 2, means to से 49 अपॉन 2। अभी इसको मैं डेसिमल में कन्वर्ट नहीं करूंगा क्योंकि मुझे कैलकुलेशन में थोड़ा सा इजी हो जाएगा। देन पाई आर स्क्वायर, अब हम यहाँ पर वैल्यूज पुट कर सकते हैं, 22 upon 7 multiply by 49 over 2 multiply 49 over 2। Square है, पावर 2 है, तो 2 टाइम हम मल्टीप्लाई में कर देते हैं। Now what can we do, seven one ज़ा सेवन एंड सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, टू की टेबल से कट हो रहा था यहाँ कर देते हैं, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा two. Okay, now eleven into seven, seventy seven into forty nine over two. अब हम सेवेंटी सेवन को फोर्टी नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा आता है how much, three hundred, three thousand seven hundred seventy three divided by two. अब आप लोग पूछेंगे कि सर ये कैसा है, तो हमें इसे मल्टीप्लाई करना पड़ता है, तो आप कहें तो मैं साइड में आपको मल्टीप्लाई कर देता हूँ। ओके, तो 77 multiply by how much, 49, multiply करते हैं, नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री कैरी सिक्स, नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री प्लस सिक्स सिक्सटी नाइन, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, एट कैरी टू, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट प्लस टू थर्टी। अब इनको ऐड कर देते हैं तो ये हमारा हो जाएगा थ्री नाइन एट और नाइन कितना हो जाएगा हमारा सेवनटीन का seven carry one, six plus one seven and it is three. Then अब हमें इसको 2 से डिवाइड करना है, तो जब हम इसको टू से डिवाइड करेंगे तो हाफ हो जाएगा, थ्री वन ज़ा थ्री, अगेन रिमेनिंग वन, तो यहाँ पर हमारे पास क्या बचेगा सिक्स, एट टाइम सिक्सटीन, फिर अगेन वन रिमाइंडर रहेगा तो सिक्स, फिर टू सिक्स टू एट ज़ा सिक्सटीन, अगेन वन रह गया तो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व और पॉइंट लगाकर फाइव के आगे, तो ये हमारा हो गया टू फाइव ज़ा टेन। तो ये हो गया हमारा सेंटीमीटर में गिवन था, तो सेंटीमीटर स्क्वायर में हमारा आंसर हो जाएगा one thousand eight hundred eighty six point five centimetre square. इसी का क्वेश्चन जो हमें सी गिवन है, अब क्वेश्चन नंबर सी करेंगे। क्वेश्चन नंबर सी जो है हमें वहां पर गिवन है radius equals to five centimetre, radius equals to five centimetre. Again formula हमें जरूर मेंशन करना है हमेशा, area of circle equals to pi r square. अब वैल्यूज पुट करनी है, then twenty two upon seven multiply by five into five. Okay, now उसको सॉल्व करते हैं, then twenty two upon seven into five into five twenty five, five का स्क्वायर। ओके, अब ट्वेंटी फाइव को ट्वेंटी टू हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो twenty two multiply by twenty five, then twenty five के टेबल मुझे लाना है तो डायरेक्ट कर लूँगा, नहीं तो डिटेल में अलग से करूँगा। तो ट्वेंटी फाइव मल टू ज़ा फिफ्टी, जीरो कैरी फाइव, अगेन ट्वेंटी फाइव टू ज़ा फिफ्टी प्लस फाइव फिफ्टी फाइव, तो ये फाइव फाइव जीरो हमारा यहाँ पर मल्टीप्लाई आ जाता है। देन हम यहाँ पर करेंगे five five zero divided by seven. Okay, अब हम इसे डिवाइड करते हैं फाइव फाइव जीरो को सेवन से, तो हमारे पास कुछ इस तरह से आता है, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, रिमाइंडर आ गया हमारे पास यहाँ पर सिक्स, अगेन जीरो पुट किया, सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स, रिमेनिंग फोर, पॉइंट लगाया हमने यहाँ पर, और यहाँ पर पॉइंट नहीं लगाएंगे अभी, लगा दे पॉइंट क्योंकि ये जीरो तो हम मेंशन कर चुके हैं पहले, तो यहाँ पॉइंट लगा दिया हमने। अब यहाँ पर कितना हो जाएगा हमारा फाइव टाइम सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, रिमाइंडर हमारा फाइव बच गया। ओके, फिर जीरो लगा दिया तो सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, अभी भी रिमाइंडर हमारा वन रह रहा है, लेकिन हमें डेसिमल के बाद टू पॉइंट्स तक ही कैलकुलेट करना होता है, तो हम इसको लिख देंगे seventy eight point five seven centimetre square हमारा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। और अगर आप डेसिमल में नहीं करना चाहते हो तो आप यहाँ पर भी लिख सकते थे N S five hundred fifty divided by seven. Okay, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर थ्री पर हम देखते हैं कि if the circumference of a circular sheet is 154 metre find its radius. हमें circumference गिवन है circle की, सर्कुलर शीट जो है, और हमसे पूछा गया है इसमें 154 circumference है तो रेडियस कितना होगा। And also find the area of the sheet, हमें शीट का Area भी फाइंड करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें रेडियस फाइंड करना है और जो रेडियस आएगी उसकी हेल्प से हमें इस जो सर्कुलर शीट है उसका Area भी कैलकुलेट करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमसे यहाँ कहा गया है कि circumference ऑफ द circle जो है वो 154 मीटर है एंड पाई जो है उसको हमें 22 ओवर 7 यूज करना है। अब circumference ऑफ द circle का हम सबसे पहले फॉर्मूला पुट कर देते हैं, 2 pi r equals to 154 metre. Okay, now अब हम देखते हैं कि हमें यहाँ पर वैल्यूज पुट करनी है, तो हम यहाँ करेंगे 2 into twenty two over seven into r equals to 154। अब हमें, क्योंकि हमें यहाँ पर क्या करना है कि यहाँ पर केवल आर को फाइंड करना है, तो हम आर को इधर रखेंगे और रिमेनिंग उधर लेके चले जाएंगे। तो 154 हमारा ऑलरेडी उधर था, अब यहाँ से जो 2 जाएगा उधर बाय ट्रांसफर ये वन अपॉइंट टू हो जाएगा, और जो ट्वेंटी टू ओवर सेवन है वो हमारा सेवन ओवर ट्वेंटी टू हो जाएगा। अब हम इसे कट कर लेते हैं। तो मुझे 22 का टेबल लर्न है तो मैं कर देता हूँ ट्वेंटी टू वन ज़ा ट्वेंटी टू पॉइंट ट्वेंटी टू सेवन ज़ा how much 154। Okay, now r equals to seven seven ज़ा forty nine divided by two equals to how much, it will be half of this, then 2 twos are 4, 2 fours are 8, remaining 1.10 हो गया तो 2 fives are 10, 24.5 मीटर हमारा यहाँ पर रेडियस हो जाता है। हमसे क्वेश्चन में पूछा गया था कि Area भी फाइंड करना है। Okay, then area of circle हमें फॉर्मूला मेंशन करना है पाई आर स्क्वायर। ओके, और पाई का वैल्यू हमसे क्या पूछा गया है, 22 ओवर 7 यूज करने के लिए। R square means to r multiply by r, then 24.5 into 24.5। Okay, अब हमें इसे सॉल्व करना है।
तो यहाँ पर हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। सेवन वन ज़ा सेवन एंड सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, रिमेनिंग थ्री थर्टी फाइव बन जाएगा, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, थ्री पॉइंट फाइव। अब हमें यहाँ पर इनको मल्टीप्लाई करना है, हमारा Area जो है वो फाइंड आउट हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और इसकी कैलकुलेशन हम प्रॉपर यहीं इस वीडियो में करेंगे। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा लेकिन कैलकुलेशन हमें अच्छे से समझनी है। देन 3.5 को हम सबसे पहले 22 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो ये हमारा 22 मल्टीप्लाई 3.5, टू फाइव ज़ा टेन, मुझे 25 टू की डबल याद नहीं है तो मैं इसी तरह से करूँगा, है ना, आपको समझाने के लिए प्रॉपर तरीके से करवा रहा हूँ। ओके, देन टू थ्री ज़ा सिक्स एंड वन सेवन, अगेन टू से मल्टीप्लाई करना है, सेम डिजिट रहेगी। अब मुझे ऐड करना है तो zero zero seven seven and it is seven, और वन के बाद डेसिमल है तो मैंने वन के बाद पॉइंट कर दिया, तो ये मेरे पास हो गया सेवेंटी सेवन। बट अभी मुझे ट्वेंटी फोर पॉइंट फाइव से भी इसको मल्टीप्लाई करना है, तो अगेन मैं एक मल्टीप्लिकेशन और करूँगा यहाँ पर, वो चलो मैं इस साइड में कर देता हूँ। Seventy seven multiply by two four five, seven five ज़ा थर्टी फाइव कैरी थ्री, ओके, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट प्लस थ्री थर्टी वन वन एंड कैरी थ्री, ओके, सेवन टू ज़ा फोर्टीन और वन वो कैरी थ्री जो था हमारा ऐड करने पर सेवनटीन हो गया, सेवन टू ज़ा फोर्टीन प्लस थ्री, और नेक्स्ट हमारा यही सेवन से मल्टीप्लाई होना तो सेम रिपीट कर देंगे हम यहाँ पर और ऐड कर लेंगे five one six seven one eight one seven eight and one, और वन के बाद डेसिमल है तो हम यहाँ पर डेसिमल कर देंगे। तो ये हमारे पास पूरा मल्टीप्लाई होने के बाद कितना आ जाता है, पहले आप चाहें तो इस तरह से लिख सकते हैं, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके 22 मल्टीप्लाई बाय 3.5 इंटू 24.5, हमने इन दोनों को मल्टीप्लाई किया था और ये आया था हमारा 77, इट इज़ 77 मल्टीप्लाई बाय 24.5 जो हमने यहाँ मल्टीप्लाई किया, और ये मल्टीप्लाई होकर के हमारे पास कितना आ गया 1886.5, और ये सब मीटर में है तो Area हमारा मीटर स्क्वायर में आएगा, ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो एक तो हमारा ये आंसर था कि Area कितना होगा और दूसरा कि हमारा रेडियस कितना होगा। तो इस तरह से हमारा पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। फोर, A gardener wants to fence a circular garden of diameter 21 meter. Point to be noted, 21 meter diameter हमें गिवन है। Find the length of the rope, हमें रोप की लेंथ फाइंड करनी है। ही नीड्स टू परचेज, उसे कितनी जो है रोप परचेज करनी पड़ेगी। If he makes 2 rounds of fence, उसे 2 राउंड्स ऑफ फेंस करना है, मतलब 2 राउंड हमें लगाने हैं और मतलब 2 बार हमें इस पे फेंसिंग करनी है 2 राउंड्स में, यानी कि 2 टाइम करना है। Also find the cost of the rope, rope की कॉस्ट भी फाइंड करनी है, इसके लिए हमें रेट गिवन है। If it cost four पर रुपीज फोर पर मीटर, 1 मीटर की जो कॉस्ट है वो रुपीज 4 है। और अगेन हमसे कहा गया है कि पाई का वैल्यू हमें 22/7 यूज करना है। तो फेंसिंग के लिए in the case of fencing हम यूज करते हैं किसे, circumference को। तो सबसे पहले हमें जो गार्डन है उसकी circumference कैलकुलेट करनी पड़ेगी। तो चलो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 हमारा, जिसमें हमें डायमीटर गिवन है, डायमीटर इक्वल्स टू 21 मीटर है। तो रेडियस हमारा यहाँ डायमीटर डिवाइडेड बाय 2 हो जाएगा, तो आर इक्वल्स टू हमारा हो जाएगा 21/2 मीटर। हमें तो circumference निकालना है circle का, तो उसका फॉर्मूला हमारा क्या होता है, 2 पाई आर। इसे सॉल्व करने के लिए हमें वैल्यूज पुट करनी पड़ेगी इसमें, 2 मल्टीप्लाई बाय 22/7 यूज करना है पाई का, और हमारा जो रेडियस गिवन है वो है 21/2। तो 2 से 2 कैंसिल, सेवन वन जा सेवन एंड सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। अब 21 मल्टीप्लाई बाई 3 करना है, तो 22 मल्टीप्लाई बाई 3 इक्वल्स टू 66 जो है मीटर है हमारा circumference हो गया। अब बिकॉज हमें 2 राउंड करने हैं, जो हमारा circle है उस पर हमें 2 राउंड ऑफ फेंसिंग करने हैं, 1 circle एंड अनदर 1 circle. तो हमें टोटल कितना रिक्वायरमेंट होगा, length of rope, length of rope हमें यहाँ पर कैलकुलेट करनी होगी। ओके, तो जो हमारा लेंथ है, लेंथ ऑफ रोप आप पूरा लिखें इस तरह से, equals to 2 multiply by 2 pi r, it is 2 and 2 pi r हमारे पास कितना आया 66 मीटर। तो 66 से इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमें रिक्वायरमेंट कितना हो जाएगा, six two two six twelve, two six twelve, one thirteen, then it is 132 metre. ये हमारा क्या हो गया, लेंथ ऑफ द रोप आ गया हमारे पास। ओके, अब हमें क्या चाहिए, कॉस्ट, कॉस्ट ऑफ रोप। जो रोप गार्डनर को रिक्वायर्ड है वो कॉस्ट कैसे निकालेंगे उस रोप की, तो हम निकालेंगे लेंथ मल्टीप्लाई बाय रेट। तो हमने लेंथ कैलकुलेट कर लिया कि हमें कितना लेंथ रिक्वायरमेंट है 132, और रेट हमें गिवन है कि 4 रुपीज़ जो है पर मीटर होगा, तो हम इसे 4 से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ओके, फोर टू ज़ा एट, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, कैरी वन, फोर वन ज़ा फोर प्लस वन, 528 रुपीज़ जो है हमें रिक्वायर्ड रहेंगे इसकी कॉस्टिंग के लिए कि गार्डनर 528 रुपीज़ देके ही इसे परचेज कर पाएगा। Question number 5, from a circular sheet of radius 4 centimetre a circle of radius 3 centimetre is removed. Find the area of the remaining sheet. Take pi equals to 3.14. Okay, तो हमसे क्या कहा गया कि एक हमारे पास एक शीट है, सर्कुलर शेप की शीट है, उसका रेडियस हमें गिवन है 4 सेंटीमीटर एंड इसमें से हमें कट करना है 3 रेडियस वाला एक circle. एक circle ऐसा कट करना है जिसका रेडियस 3 सेंटीमीटर, उसको हमें इसमें से रिमूव कर लेना है। एंड जो रिमेनिंग शीट है जो हमें यहाँ पर इस डायग्राम में शेडेड कलर से शो किया हुआ है, हमें इस शीट का रिमेनिंग शीट का area कैलकुलेट करना है। ओके, तो चलो शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग द टाइम। तो हमें क्वेश्चन में गिवन है कि एक रेडियस है 4 सेंटीमीटर जिसकी एक शीट है, उसमें से हमें 3 रेडियस वाला एक circle कट करना है, रिमूव करना है, और स्पेशल जो है वो पाई इक्वल्स टू 22 ओवर 7 नहीं लेकर के हमें इस बार पाई का वैल्यू लेना है 3.14।
तो हम एक circle लेते हैं। इस circle में हमने देखा कि बड़े circle में से जिसका कि रेडियस हमारे पास 4 सेंटीमीटर है एंड उसमें से एक छोटा circle हमें रिमूव कर देना जिसका रेडियस 3 सेंटीमीटर है और जो रिमेनिंग area है शीट का वो रिमेनिंग area हमें यहाँ पर कैलकुलेट करना है। तो कैसे करेंगे, हम इस आउटर circle में से इनर circle को माइनस कर देते हैं area को, तो हमारे पास जो है ये रिमेनिंग शीट का area आ जाएगा। तो हम इसे कुछ इस तरह से लिख सकते हैं, area of remaining sheet equals to area of outer circle minus area of inner circle. Okay, so outer circle का area क्या हो जाएगा हमारा, pi r square minus area of inner, तो यहाँ पाई आर स्क्वायर। देखो हमारे पास 2 रेडियस थी इसलिए हमने बड़ी रेडियस को कैपिटल आर से और छोटी रेडियस को स्मॉल आर से रिप्रेजेंट किया। यही रीजन था कैपिटल आर और स्मॉल आर को यूज करने का। ठीक है, अब यहाँ हम देखें कैलकुलेशन को थोड़ा सा इजी कर लेते हैं कि कैलकुलेशन में हमारे पास पाई कॉमन आ रहा है, तो हम सबसे पहले पाई को कॉमन ले लेते हैं। रिमेनिंग हमारे पास हो जाता है R square minus small r square. Okay, तो यहाँ से हमारी कैलकुलेशन थोड़ी शॉर्ट और इजी हो जाएगी। अब हम यहाँ पर वैल्यूज पुट कर देते हैं। पाई का वैल्यू हमें कितना यूज करना है, 3.14, it is 3.14 bracket r square capital R 4 का square minus 3 square. Okay, calculate करते हैं, it is 3.14 multiply 4 4 ज़ा 16 माइनस 3 3 ज़ा 9, 3.14 मल्टीप्लाई बाय, अब 16 में से सेवन माइन-, नाइन माइनस करेंगे तो हमारे पास 7 बच जाएगा। अब हमें इस 3.14 को मल्टीप्लाई करना है 7 से, तो चलो हम साइड में मल्टीप्लाई कर लेते हैं इसको।
three point one four multiply by seven, seven four ज़ा ट्वेंटी एट, कैरी टू, सेवन वन ज़ा सेवन प्लस टू नाइन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन एंड टू के बाद डेसिमल है तो हम भी टू के बाद डेसिमल पुट कर देते हैं, तो ये हमारे पास हो जाता है twenty one point nine eight centimetre square. ये हमारा आंसर हो जाएगा कि इस फोर सेंटीमीटर रेडियस वाले शीट में से थ्री सेंटीमीटर रेडियस वाला circle रिमूव करने के बाद जो रिमेनिंग पार्ट बचता है उसका area हमारे पास twenty one point nine eight centimetre square रहेगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट करते हैं। Question number six, Saima wants to put a lace on the edge of a circular table cover of diameter 1.5 meter. Find the length of the lace required and also find its cost if 1 meter of the lace costs rupees 15. Take pi equals to 3.14. Question पर फोकस कीजिएगा कि सामिया जो है, साइमा जो है वो एक सर्कुलर टेबल क्लॉथ है, उसके जो circumference है उस पे एज पे क्या करना चाह रही है, लेस लगाना चाह रही है, लेस पुट करना चाह रही है। और जो हमारा टेबल है उसका साइज है उसमें डायमीटर 1.5 मीटर है, तो हमें वहाँ पर इस केस में क्या रिक्वायर्ड रहेगा, circumference निकालना रहेगा। ओके, तो circumference निकालने के साथ साथ circumference इस लेस का लेंथ होगा, और इसने इसकी कॉस्टिंग के लिए भी बोल दिया और उसमें हमें रेट दे दी कि वन मीटर का जो है कॉस्ट रहने वाला है इसमें फिफ्टीन रुपीज़। और पाई के लिए भी हमें रिकमेंड किया गया कि पाई का वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर यूज करना है। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। Question number six, question number six में हमें डायमीटर गिवन है, डायामीटर है हमारा वन पॉइंट फाइव मीटर, देन रेडियस जो हमारा हो जाएगा डायमीटर का हाफ होता है, तो ये हो जाएगा हमारा one point five over two metre. Okay, as per question हमें यहाँ पर कैलकुलेट करना पड़ेगा circumference, तो circumference का फॉर्मूला हम यूज करते हैं टू पाई आर, और इस फॉर्मूला में वैल्यू पुट करते हैं टू पाई के लिए हमें रिकमेंड किया गया है three point one four multiply by radius 1.5 divided by 2। Okay, so ये 2 से 2 कैंसिल हो जाता है। अब हमें क्या करना है, 3.14 को 1.5 से मल्टीप्लाई करना है, तो हम रफ में इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। 3.14 मल्टीप्लाई बाय 1.5। ओके, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, कैरी टू, फाइव वन ज़ा फाइव एंड टू सेवन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और वन लगा के जब 1 से मल्टीप्लाई करते हैं तो सेम डिजिट आता है, तो हम लिख देते हैं 4 1 एंड 3। ओके, 0 0 7 प्लस 4 11, कैरी 1, 1 प्लस 5 6 प्लस 1 7 एंड 1 प्लस 3 4। ओके, यहाँ पर हमारे पास 2 के बाद यहाँ डेसिमल था और 1 के बाद यहाँ डेसिमल था, टोटल 3 डिजिट्स के बाद डेसिमल यूज करना है, तो हम यहाँ करेंगे 1 2 3 के बाद पॉइंट लगा दें, तो ये हमारे पास कितना हो जाता है 4.71। लास्ट में 0 का कोई इंपॉर्टेंस नहीं रहता, तो ये हमारा 4.71 मीटर क्या हो जाता है, हमारा लेंस का लेंथ हो जाता है, क्योंकि ये है जो 2 पाई आर है यही क्या है हमारा लेंथ है, किसका, लेस का, length of lens equals to 2 pi r equals to 4.71। Okay, यहाँ तक हमारा ये कंप्लीट होता है। और अब हमसे क्या पूछा गया है, जो हमने प्रीवियस क्वेश्चन में भी देखा अभी कि कॉस्ट पूछी गई है, देन कॉस्ट इक्वल्स टू, यहाँ पर भी वही फॉर्मूला होने वाला है, लेंथ को हम मल्टीप्लाई करेंगे रेट से, तो लेंथ हमारा है 4.71 मीटर एंड रेट है हमारे पास कितना, 15 रुपीज पर मीटर। तो हम यहाँ पर जो हमारा यहाँ साइड में मल्टीप्लाई कर लेते हैं, 4.71 को हम यहाँ पर 15 से मल्टीप्लाई करने वाले हैं, तो यहाँ पर हमें 15 की टेबल एज सेवन्थ क्लास स्टैंडर्ड हमें लर्न होनी चाहिए, और लर्न नहीं है तो आप सिंगल सिंगल कर लें, फाइव वन ज़ा फाइव, जो अभी सिंपल मेथड हमने यहाँ किया था लाइक दैट, हम यहाँ पर भी इसको इजीली कर सकते हैं। सेवन फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव कैरी थ्री, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी एंड ट्वेंटी थ्री, क्रॉस लगाएंगे एक और 1 से मल्टीप्लाई करने पर नंबर सेम आते हैं हमारे, तो हम यहाँ पर इन नंबर्स को सेम लिख लेते हैं, 5 5 5 1 6, Three seven ten carry one seven and यहाँ टू के बाद पॉइंट है तो हम भी टू डिजिट्स के बाद पॉइंट लगा देते हैं। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, seven zero seventy point six five rupees. तो यहाँ पर हमने रुपीज़ का सिंबल लगा दिया, ये हमारा आंसर हो जाएगा रुपीज़ सेवेंटी पॉइंट सिक्स फाइव क्या हो जाएगी, इस स्लैश की कॉस्ट हो जाएगी। Question number 7, find the perimeter of the adjoining figure which is a semicircle including its diameter. हमें जो हमारा ये एडजॉइनिंग फिगर है, जो सेमी circle गिवन है, उसका हमें Perimeter फाइंड करना है और उसमें इस डायमीटर को भी इंक्लूड करना है। मीन्स टू से यहाँ से हमें अगर यूँ इसका एक देखें तो और यहाँ से ये भी कवर करते हुए, तो ये पूरा जो फिगर है इसका हमें क्या करना है, Perimeter कैलकुलेट करना है। तो चलिए शुरू करते हैं इस क्वेश्चन को भी। क्वेश्चन नंबर 7, जिसमें हमें यहाँ से यहाँ तक का जो लेंथ दिया है वो डायमीटर 10 सेंटीमीटर है। तो हमें यहाँ से इसको कैलकुलेट करने के लिए सबसे पहले तो इसका रेडियस कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो हमारा जो रेडियस होगा वो होता है diameter divided by 2, means to से 10 divided by 2 equals to 5 centimetre. 5 centimetre तो हमारे यहाँ पर रेडियस हो गया। अब यहाँ में इसका पूरा Perimeter निकालना है, तो हमें पता है कि जो circle होता है पूरा उसका Perimeter होता है 2 पाई आर, लेकिन हमारे तो यहाँ से लेके यहाँ तक ही आना है, तो ये हमारा हाफ हो गया पाई आर। क्या हो गया, हाफ पाई आर। तो पाई आर हम यहाँ पर यूज करेंगे, लेकिन हमें वो circumference तो यहाँ से यहाँ तक हाफ मिलेगी, लेकिन हमें डायमीटर को भी इंक्लूड करना है, तो जो ये हमारा डायमीटर है वो भी इसमें इंक्लूड करना पड़ेगा। तो ये हमारे पास यहाँ पर पूरा Perimeter जो है वो कैलकुलेट हो पाएगा, है ना। तो यहाँ पर हम करेंगे, अब यहाँ हमें 3.14 का गिवन नहीं था, तो हम यहाँ पर बाय डिफॉल्ट 22/7 उसको यूज करने वाले हैं, इंटू रेडियस हमारे पास 5 एंड डायमीटर 10 है। देन अब कट नहीं हो रहा था, 22 इंटू 5, 22 5 सा 110। देखो आपको टेबल्स अच्छे से लर्न करनी है, टेबल्स लर्न होगी तो सारी कैलकुलेशन बहुत इजी होने वाली है।
110 divided by 7 plus 10। Okay, अब यहाँ पर हमें एलसीएम कैलकुलेट करना पड़ेगा क्योंकि जो फ्रैक्शन का एडिशन सब्ट्रैक्शन आ गया है, तो यहाँ पर हम 7 एंड 1 का एलसीएम 7, 110 प्लस 7 को 1 से डिवाइड किया 7 टाइम मल्टीप्लाई बाय 10, ये हमारा 70, it will be 180 over 7। हम इसको डिवाइड कर लेते हैं, तो मैं आपको डिवाइड करवा देता हूँ सब में। 180 को डिवाइड करना है 7 से, 7 वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन। ओके, रिमेनिंग 4, 0 हम पुट कर लेंगे नीचे। देन सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, अगेन 5 रिमाइंडर रहेगा, यहाँ हम डेसिमल लगाते हैं और 0 उतारते हैं, तो सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, रिमेनिंग 1, 0 लिखा और सेवन वन ज़ा सेवन। अब ये कंटिन्यू चलता रहेगा, लेकिन हमें डेसिमल के बाद 2 पॉइंट्स तक कैलकुलेट करने हैं, तो हमारे पास ये हो जाता है 180 अपॉन सेवन इक्वल्स टू 25.71 सेंटीमीटर। ये हमारा कंप्लीट पैरामीटर आ जाता है, जिसमें हमने इस डायमीटर को भी इंक्लूड कर लिया है। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Question number 8, find the cost of polishing a circular table top of diameter 1.6 meter. If the rate of polishing is 15 rupees per meter square, take pi equals to 3.14. अब हमसे यहाँ पर पूछा गया है find the cost of polishing. Polishing का कॉस्ट कैलकुलेट करना है, कहाँ पॉलिश करनी है, to a circular table top. Table का जो टॉप है सर्कुलर शेप का, उसके ऊपर हमें पॉलिश करनी है। एंड हमें गिवन है कि उसका जो डायमीटर है 1.6 मीटर है, डायमीटर 1.6 मीटर है एंड जो रेट है पॉलिशिंग का वो रुपीज 15 पर मीटर स्क्वायर है। और यहाँ पर स्पेशली रिकमेंड किया गया वापस कि पाई का जो वैल्यू है वो 3.14 यूज करना है। तो चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 8, जिसमें हमें सबसे पहले गिवन क्या है, diameter. Diameter equals to 1.6 metre. तो हमें यहाँ रेडियस कैलकुलेट करना पड़ेगा। Radius equals to diameter divided by 2, means 2 से 1.6 divided by 2 equals to 0.8 metre. Okay, अब हमें पॉलिश करना है तो हमें area कैलकुलेट करना पड़ेगा।
तो हमारा जो Area का फॉर्मूला है वो Area का फॉर्मूला क्या हो जाता है, pi r square. And as it is given that pi का जो हमें वैल्यू यूज करना है वो 3.14 यूज करना है। आर स्क्वायर में हमें ये रेडियस को लिखना है टू टाइम मल्टीप्लाई में 0.8 इंटू 0.8। अब यहाँ आप जब इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा मल्टीप्लिकेशन आएगा 2.0096 मीटर स्क्वायर। ये हमारा Area हो जाता है। एंड जो हमें कॉस्ट पूछा गया है, कॉस्ट का जो हमारा फॉर्मूला हो जाता है Area multiply by rate. Area हमने अभी कैलकुलेट किया 2.0096 मल्टीप्लाई बाय जो रेट हमें रुपीज़ 15 पर मीटर स्क्वायर गिवन है। अब हम इनको मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो ये हमारे पास आ जाता है 30.14। ये हमारे पास अप्रोक्स आता है। इसकी कैलकुलेशन में वीडियो बहुत लंबा हो जाता, ऑलरेडी वीडियो हमारा बहुत लंबा हो चुका है, अप्रोक्स 40-45 मिनट्स का। ओके, तो ये जो हमारा है कॉस्ट रुपीज़ 30.14, ये हमारा आंसर हो जाएगा। वीडियो में हमारे पास अभी क्वेश्चंस और बाकी हैं, लेकिन वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए हम इस वीडियो को टू पार्ट्स में कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 9 से लेकर जो हमारा लास्ट 17 नंबर क्वेश्चन है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। नेक्स्ट वीडियो को देखने के लिए, उसका नोटिफिकेशन पाने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को जरूर से ऑन कर दीजिएगा ताकि पार्ट 2 का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए, good bye, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में रिमेनिंग क्वेश्चंस के साथ। Have a nice day.